हेलो दोस्तों, स्वागत है फास्ट information में। आज हम बात करते हैं कार्यालय परिचारिका interview स्टार्ट है आज से। तो आज 21 दिसंबर को कुछ स्टूडेंट से मिले तो उनसे जो कलेक्शन किए हैं क्वेश्चन का वो हम बताते हैं कि आपको किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना है, आज जो किस तरह से क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो सारी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से देते हैं। तो दोस्तों पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन में वीडियो नंबर टेन है, उसके अलावा टू थ्री प्लेलिस्ट में बहुत सारे वीडियो हैं, ज़रूर एक बार देख के आप इंटरव्यू देने के लिए जाइएगा, क्योंकि हम बेसिक लेवल का वीडियो क्वेश्चन से लेकर हायर लेवल तक का तैयारी करा करके बहुत सारे वीडियो अपलोड किए हैं, तो प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर देखिएगा। तो आज का जो क्वेश्चन था वो क्वेश्चन हम आपको हम बता दें कि क्या सब पूछा गया। तो हम बताते चले कि बहुत सारे स्टूडेंट से मिले तो बहुत सारे क्वेश्चन बोले, उन क्वेश्चन को शेयर आपके साथ कर रहा हूँ। तो एक स्टूडेंट बोला जिनसे हमने पूछे कि भाई क्या क्वेश्चन पूछा गया, तो उसने बताया कि सर मेरे से मेरे से पहला क्वेश्चन पूछा गया कि आपका क्या नाम है। तो यानी कि सबसे पहले उसको नाम पूछा गया, तो उसने बताया कि मेरा नाम प्रेम कुमार है। तो उसका नाम प्रेम होगा तो प्रेम बोलना है, जिसका जो नाम है, किसी का मनोज होगा, किसी का दुर्गा होगा, किसी का सोहन होगा, मोहन होगा, जो भी नाम है आपको अपना नाम बताना है। तो नाम पूछा गया उनसे। फिर मैंने दूसरे स्टूडेंट से मिला तो उनने बताया कि सर मेरे से ये पूछा आप अपने बारे में बताइए। देखिए ये जो क्वेश्चन का सिलेक्शन दे रहे हैं ना, ये डिफरेंट डिफरेंट स्टूडेंट से पूछा गया है। बहुत क्वेश्चन ऐसा है जो कॉमन क्वेश्चन आता है वो हर स्टूडेंट से पूछ लिया जाता है। तो एक स्टूडेंट ये बताया कि आप अपने बारे में बताइए, ये क्वेश्चन पूछा गया। तो इस क्वेश्चन का जवाब हम अपनी तरीके से बताते हैं कि किस तरह से देना है, क्योंकि ये क्वेश्चन बार-बार पूछे जाते हैं। तो इसका जवाब आपको ऐसे देना है, मेरा नाम प्रेम कुमार, अगर आपका नाम प्रेम कुमार है तो प्रेम कुमार, मैं पटना ज़िला से हूँ। आप जिस ज़िले से हैं पहले ज़िले का नाम देंगे, क्योंकि जो इंटरव्यू लेने वाले हैं वो आपके गांव का नाम थोड़ी ना जानेंगे, वो बिहार के ज़िले के नाम जान सकते हैं, बहुत से बहुत आपके प्रखंड के नाम जान सकते हैं। तो आपको बताना है सबसे पहले मैं पटना ज़िला से हूँ, मेरा घर पटना प्रखंड में है। अगर आपको प्रखंड बताना है तो ज़िला के बाद प्रखंड बताइए। फिर उस प्रखंड में जो गांव है, जैसे कि पटना प्रखंड में पटना ही मेरा गांव है, तो आपको बताना है कि पटना मेरा गांव है। आपको इस तरह से बताना है। मैं पढ़ने में रुचि रखता हूँ, मैं किसी भी काम को बहुत ईमानदारी से करते हैं, जब तक काम ख़त्म नहीं हो जाता हम अपने आप में संतुष्ट नहीं होते हैं। यानी कि आपको अपने बारे में बताना है कि आपको क्या रुचि है, आप कैसे हैं। तो अगर मेरे अनुसार से बात करें तो आप इस तरह से आंसर देंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा, आप ऐसे आंसर दे सकते हैं।
अगला देख लेते हैं, आप कहाँ से आए हैं। एक स्टूडेंट ये पूछा कि आप कहाँ से आए हैं, तो उसने बताया पटना ज़िले के पटना प्रखंड से, गांव मेरा पटना है, यानी कि उसको जिला का बताना है, प्रखंड का नाम भी बताया और गांव का नाम भी बताया एक साथ में। इस तरह से आंसर दे सकते हैं। तो हम ये आंसर है अपने तरीके से बता रहे हैं कि कैसे देना है तो बेटर रहेगा, लेकिन जो बताएं बस उनसे हम क्वेश्चन का कलेक्शन किए हैं जो आपके बीच रखे हैं। उसके बाद आगे एक स्टूडेंट बताया आप किस पोस्ट का इंटरव्यू देने के लिए आए हैं, ये भी पूछा गया, तो उसने बताया कार्यालय परिचारी। तो अगर आप कार्यालय परिचारी का इंटरव्यू चल रहा है तो कार्यालय परिचारी ही कहें। उसके बाद पूछा गया बिहार का मुख्यमंत्री कौन है। बिहार का तो अभी माननीय श्री नीतीश कुमार जी हैं, सबको मालूम है। उसके बाद एक क्वेश्चन पूछा गया बिहार के पहले महिला मुख्यमंत्री कौन है। देखिए यहाँ पे गलती हो गया है, ये नहीं होगा आंसर, गलती टाइप करने वाला गलती लिख दिया है। बिहार के पहले महिला मुख्यमंत्री कौन है, तो यहाँ पर होगा आपको श्रीमती राबड़ी देवी, ठीक है, श्रीमती राबड़ी देवी, इसको याद रखना है। यहाँ पे टाइप करने वाला गलती लिख दिया है मिस्टेक से, सॉरी। तो आपको याद रखना है, आपको बिहार के पहले महिला मुख्यमंत्री श्रीमती राबड़ी देवी, ये क्वेश्चन भी पूछा गया। तो देखिए यहाँ पर सारे टाइप का क्वेश्चन पूछा जा रहा है, जीके से भी पूछा जा रहा है। तो हो सकता है कि आज पहला दिन है, थोड़ा हल्का क्वेश्चन पूछे हो, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता है कि पहला दिन दूसरा दिन कुछ भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। बिहार का ऐतिहासिक स्थल का भी नाम पूछा जा सकता है। तो हम आपको ऐतिहासिक स्थल के बारे में बताएंगे। एक स्टूडेंट से पूछा गया कि बिहार के पांच ऐतिहासिक स्थल के नाम बताइए जो बिहार में बहुत फेमस है, प्रसिद्ध है, ऐतिहासिक स्थल का नाम बताइए। क्योंकि वहाँ पर जो पूछा जाता है कि आप कितने पढ़े हैं, तो एजुकेशन जो बताया जाता है तो सब ग्रेजुएशन रहते हैं, कम से कम ग्रेजुएशन तो लगभग 90% स्टूडेंट रहते ही रहते हैं। तो उसको उस लेवल से उसके जीके टेस्ट कर लिया जाता है, उसकी नॉलेज चेक कर लिया जाता है। इसीलिए आप तैयारी अच्छे से करके जाएं। उसके बाद आ, ये भी पूछा गया आ, बिहार की राजधानी कहाँ है, तो बिहार की राजधानी पटना है, सबको पता है। उसके बाद और कुछ हम दिखाते हैं जो पूछा गया, आ, जैसे कि एक स्टूडेंट से ये भी पूछा गया कि साइकिल चलाना आता है आपसे, ये भी पूछ लिया गया। तो यस सर, यस सर भी बोल सकते हैं या आप जी सर भी बोल सकते हैं, जी जी सर भी बोल सकते हैं। तो जी सर या यस सर दोनों बोल सकते हैं। उसके बाद एक स्टूडेंट से ये पूछा गया आप किस क्लास तक पढ़े हैं, तो इंटरमीडिएट, अगर आप इंटरमीडिएट किए हैं तो इंटरमीडिएट या ग्रेजुएशन किए हैं तो ग्रेजुएशन। याद रखिएगा ग्रेजुएशन करिएगा, बोलिएगा तो ग्रेजुएशन का हिंदी क्या होता है, ग्रेजुएशन का हिंदी होता है स्नातक, स्नातक। उसके बाद ग्रेजुएशन आप किस ऑनर्स कौन था आपका, यानी कि ऑनर्स, तो आपको ऑनर्स के नाम याद रखना है। तो ये सारी चीज़ें, इन ग्रेजुएशन का स्पेलिंग क्या है, इंटरमीडिएट के स्पेलिंग क्या है, इंटरमीडिएट को हिंदी में क्या कहते हैं, तो सारे चीज़ें आप उनको याद रखें, क्योंकि यहाँ पे छोटा level, logical level, conceptual question पूछा जाता है इंटरव्यू में।
तो आप याद ज़रूर रखें। एक स्टूडेंट से पूछ लिया गया आप अभी क्या कर रहे हैं, तो आपको बताना है पढ़ाई के साथ साथ काम करते हैं घर पर, यानी कि घर पे पढ़ाई के साथ साथ काम करते हैं। हम घर का नाम इसलिए बता रहे हैं, अगर आप पटना का नाम बोलिएगा या दिल्ली में रह के बोलिएगा तो आपको पटना के बारे में, दिल्ली के बारे में नॉलेज है कि नहीं जानकारी ले सकते हैं, पूछ सकते हैं। इसलिए आप घर का ही नाम बोले तो बेटर रहेगा मेरे अनुसार से। तो आप अपने तरीक़ा से भी आंसर दे सकते हैं। उसके बाद ये क्वेश्चन पूछा गया एक स्टूडेंट से, आप बहुत पढ़े हैं, क्या यह काम कर सकते हैं? तो इसका आंसर देना है जी सर। सबसे पहले बोलना है जी सर यह काम कर सकते हैं, क्योंकि काम कोई छोटा या बड़ा नहीं होता, सारे काम कर सकते हैं, सारे काम बराबर होते हैं, इसलिए हम सारे काम करने के लिए सक्षम हैं और ईमानदारी से हमेशा करते रहते हैं। तो ये चीज़ आपको बताना है, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन ये पूछा गया कि मैट्रिक का स्पेलिंग कीजिए। मैट्रिक का स्पेलिंग किसी स्टूडेंट से पूछ लिया गया तो उसने बताया मैट्रिक का स्पेलिंग सबको पता होगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन दिखा दूं, एक स्टूडेंट से पेपर पढ़वाया गया, हिंदी और इंग्लिश दोनों का पेपर पढ़वाया गया। इंग्लिश का सबसे पहले पढ़वाया गया, फिर हिंदी का पेपर पढ़वाया गया। तो आपसे हम बार बार कह रहे हैं कुछ भी पूछा जा सकता है, तो आप पेपर का इंग्लिश पेपर पढ़ना आता है कि नहीं, ये जानकारी लेने के लिए हो सकते हैं कि पूछ लिए, लिए पूछ लिए होंगे। तो आपको हर चीज़ की जानकारी आना चाहिए। एक स्टूडेंट से ये पूछा गया बिहार विधानसभा का अध्यक्ष कौन है, अभी जो वर्तमान में बिहार विधानसभा का अध्यक्ष कौन है, तो श्री विजय कुमार सिन्हा, माननीय श्री विजय कुमार सिन्हा जी हैं। आ, तो आपको ये चीज़ हो गया, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ पर हर तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जीके भी, आ, आपको व्यवहारिक ज्ञान भी, आपको पढ़ा पढ़ने आता है या नहीं, सारी चीज़ें पूछा जाता है। तो हम अगले वीडियो के माध्यम से और जो भी क्वेश्चन कलेक्शन होगा आपको हम बताएंगे। अभी हम सेंटर से आए हैं और आपको क्वेश्चन दिखाएं, तो देखते रहिए फास्ट information। जैसे कोई नया खबर आता है तो हम आपको दिखाएंगे। कल का वेट कीजिए, कल का भी क्वेश्चन हम आपको दिखाएंगे। लेकिन बिहार का ऐतिहासिक स्थल, बिहार के बारे में कुछ कंसेप्चुअल जानकारी अगले वीडियो में हम आपके बीच शेयर करेंगे। तो देखते रहिए फास्ट information। कोई डाउट हो तो कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा। अगले नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबा लीजिए। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। Thank you for watching.